चलिए आज बनाते हैं मटन रोस्ट मटन को हमने अच्चे से दो कर इसमें एड़ किया है हल्दी, नमक, कालिमीरी, निम्बो का रस इसे मिक्स करके एक ग्लास पानी एड़ करेंगे और तीन से चार सीटी लगाएंगे मटन कुछ इस तरह दिखेगा अब तयार करते हैं ग्रेवी तेल में एड़ कर लिया है लौंग, तेज पत्ता और दो बारी कटे हुए प्यास डालेंगे हरी मिर्च जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए स्वादनुसार नमक अध्रक लसुम का पेस्ट कड़ी पत्ता और इसे तोड़ी देर अच्चे से भून लेंगे अब डालेंगे हल्दी, काश्मीरी मिर्ची, दन्या, पौडर और गरम मसाला और इसे भी बून लेंगे अब डालेंगे एक टमाटर बारी कटा हुआ अब डालेंगे एक टमाटर बारी कटा हुआ अब डालेंगे पकाया हुआ मतन अब डालेंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर दस मिनित पानी सुपने तक पकायेंगे उपर से डालेंगे एक चमाच मीट मसाला गार्निश करेंगे कटे हुए हरा दन्या से और बन गया हमारा डिलीशस मतन रोस्ट एंजोई झालेंगे